हेलो एंड वेलकम दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल विराट भाई प्रेडिक्शन में। मैं हूं आपका दोस्त विराट, आप देख रहे हैं Virat prediction. New Zealand tour of India, आज हम बात करेंगे न्यूजीलैंड टूर ऑफ इंडिया के सेकंड टी ट्वेंटी के, जिससे पहले ओडीआई सीरीज हुई थी, तीन जीरो से इंडिया ने सीरीज को अपने नाम किया था। टी ट्वेंटी का पहला जो मैच था वो न्यूजीलैंड ने जीता था और आज खेला जाएगा टी ट्वेंटी का तीस दूसरा मैच, सेकंड टी ट्वेंटी आज खेला जाएगा। मैच प्रेडिक्शन करेंगे, MATCH PREVIEW करेंगे, इसके अलावा आपको PITCH REPORT के बारे में बताएंगे कि कौन सी पिच पे मैच खेला जाएगा, प्रीवियस रिकॉर्ड के बारे में बात करेंगे, विनिंग PREDICTION भी आपको देंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और पहली बार विजिट कर रहे हैं या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन के बेल आइकन को ऑन कीजिए, इससे डेली बेसिस पे अपलोड होने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करें। Nine seven double one six five nine five four nine ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है। अगर आप किसी भी मैच की कंफर्म विनिंग रिपोर्ट चाहते हैं, like I P L, C P L, B B L, P S L, all kind of cricket matches की रिपोर्ट हम प्रोवाइड कराते हैं। किसी भी मैच की कंफर्म विनिंग रिपोर्ट के लिए आप हमसे जुड़ सकते हैं हमारे व्हाट्सअप पे। साथ ही साथ ओपन मैचेस के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा आप विराट भाई फोर्टी फाइव के थ्रू सर्च करेंगे टेलीग्राम पे जाके तो भी आप हमारे चैनल तक पहुंच जाएंगे। अब बात करते हैं प्लेइंग इलेवन की। तो सबसे पहले इंडिया की प्लेइंग इलेवन पर नज़र डाल लेते हैं। टॉप ऑर्डर में आपको मिलेंगे ईशान किशन, उनके साथ मिलेंगे शुभमन गिल। अब ईशान किशन और शुभमन गिल की बात की जाए तो ओडीआई में तो दोनों की साइड से अच्छी परफॉर्मेंस हमको देखने को मिली है, लेकिन टी ट्वेंटी में कुछ खास पिछले कुछ मैचों में दोनों ही बैट्समैन नहीं कर पाए हैं। राहुल त्रिपाठी का रिसेंटली डेब्यू हुआ है और ये अभी अपना चौथा मैच खेलेंगे। इससे पहले तीन मैच खेले हैं और तीन में से दो मैच में कुछ अच्छा नहीं किया है। एक मैच में पैंतीस छत्तीस रन की काफ़ी अच्छी पारी खेली थी, वो श्रीलंका के अगेंस्ट खेली थी। अब बात करें आज के मैच की, तो आज के मैच में देखते हैं राहुल त्रिपाठी क्या करते हैं। अच्छे बैट्समैन हैं, बस थोड़ा जल्दी खेलते हैं, तेज़ रन बनाने की कोशिश करते हैं और जिस वजह से अगर टिक जाएं तो लंबा चल जाते हैं, वरना जल्दी आउट होने के चांस भी इनके उतने ही रहते हैं। उसके बाद बात करें सूर्य कुमार यादव की, तो नंबर वन बैट्समैन है टी ट्वेंटी के इंटरनेशनल में और लास्ट मैच में भी फोर्टी सेवन फोर्टी एट रन की इनिंग थी, उससे पहले एक हंड्रेड किया था, तो काफ़ी अच्छी फॉर्म में नजर आ रहे हैं और चार नंबर पर आकर बल्लेबाजी करते हैं। बात करें हार्दिक पांड्या कैप्टन की, तो हार्दिक पांड्या की साइड से भी बीस पच्चीस तीस रन के कॉन्ट्रीब्यूशन से ऊपर कुछ निकल के नहीं आ रहा है रिसेंट मैचेस के अंदर। दीपक हुड्डा की बात करें तो दीपक हुड्डा छः नंबर पर खेलने आएंगे और अभी तक कुछ अच्छा नहीं कर पाए हैं। जब जब इनको छः नंबर पर मौका मिला है कुछ नहीं कर पाए हैं। अगर इनको ऊपर मौका मिलता है फर्स्ट डाउन या सेकंड डाउन तो इनके बल्ले से रन जरूर निकलते हैं, लेकिन छः नंबर पर इनका बल्ला हमेशा शांत रहता है। उसके बाद वाशिंगटन सुंदर ने लास्ट इनिंग में पच्चीस बॉल में पचास रन की धुआंधार पारी खेली थी, लेकिन अपनी टीम को नहीं जिता पाए थे, तो बल्ले से अच्छा कॉन्ट्रीब्यूशन निकल के आता है। उसके बाद बॉलर्स स्टार्ट हो जाते हैं कुलदीप यादव, शिवम मावी, उमरान मलिक और अर्शदीप सिंह। बॉलिंग की बात करें तो बॉलिंग में वाशिंगटन सुंदर, कुलदीप यादव काफ़ी अच्छा परफॉर्म करेंगे क्योंकि लास्ट मैच में अच्छा परफॉर्म किया है और अच्छी बॉलिंग ये करते आ रहे हैं। उसके बाद शिवम मावी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। उमरान मलिक को एक ही ओवर कराया गया था, सोलह सत्तर रन का ओवर पड़ा था तो बाद में इनको ओवर नहीं कराया, लेकिन अगर मौका मिला तो अच्छा करके देते हैं, लेकिन थोड़े महंगे साबित होते हैं। और अर्शदीप सिंह की फॉर्म पता नहीं कहाँ जा चुकी है, बहुत ज़्यादा महंगे साबित हो रहे हैं, नो बॉल बाइट्स बहुत करा रहे हैं। अब देखते हैं आज के मैचेस के अंदर कैसा परफॉर्म करेंगे। लेकिन ओवरऑल अगर टीम पे नज़र डालें तो टीम इंडिया की राइट now average नज़र आती है। बॉलिंग और बैटिंग की परफॉर्मेंस की बात करें तो एक से दो बैट्समैन परफॉर्म कर रहे हैं, एक से दो बॉलर परफॉर्म कर रहे हैं। पूरी की पूरी टीम परफॉर्म नहीं कर रही है, जिसकी वजह से लास्ट मैच में इनको हार का सामना करना पड़ा। अब बात करें हम न्यूजीलैंड की, तो न्यूजीलैंड की टीम देखिए ओडीआई में भले ही क्लीन स्वीप हार चुकी है, वाइट वॉश हो चुकी है, लेकिन टी ट्वेंटी में इंडिया को अच्छा कंपटीशन दिया है फर्स्ट मैच के अंदर। अब आज सेकंड मैच की बात करें तो Finn Allen specially T twenty के बैट्समैन है, अच्छा करते हैं। ओडीआई में फ्लॉप रहे, लेकिन टी ट्वेंटी में पिछले मैच में एक अच्छी स्टार्ट दे के गए। उसके बाद डेवन कॉनवे ने लास्ट मैच में फिफ्टी किया है, तो काफ़ी अच्छी फॉर्म में नजर आ रहे हैं। मार्क चैपमैन जीरो पे आउट हो गए थे, लेकिन तेज खेलते हैं। उसके अलावा डेरिल मिशेल ने बहुत अच्छा इनिंग को फिनिश किया था, फिफ्टी प्लस स्कोर किया था। ग्लेन फिलिप्स जल्दी चले गए थे। मिशेल सैंटनर कैप्टन है, कभी कभी रन कर देते हैं बैटिंग से, क्योंकि स्पेशली ये बॉलिंग का रोल ज़्यादा अच्छा निभाते हैं। उसके बाद माइकल ब्रेसवेल भी अच्छी हिटिंग करने की कैपेबिलिटी रखते हैं और साथ ही साथ पार्ट टाइम बॉलर हैं। उसके बाद बॉलिंग की बात करें तो जैकब डफी डफी इस सोधी, लॉकी फर्ग्यूसन और ब्लेन थिकनर, ये इनके प्रॉपर मैन बॉलर रहेंगे। अब इनकी भी बॉलिंग की बात करें तो इनकी बॉलिंग में लॉकी फर्ग्यूसन, मिशेल सैंटनर और जैकब डफी की साइड से अच्छी बॉलिंग आपको देखने को मिलेगी। थिकनर एवरेज बॉलर है, कभी दिन अच्छा होता है तो बहुत अच्छी बॉलिंग करते हैं, बट अदरवाइज ये एवरेज बॉलिंग करके जाते हैं। सात आठ आठ का इकॉनमी इनका आराम से रहता है, आठ साढ़े आठ का इकॉनमी इनका आराम से रहता है। तो ऑन पेपर काफ़ी अच्छी टीम नजर आती है, स्ट्रॉन्ग टीम नजर आती है न्यूजीलैंड। PITCH REPORT की बात करें तो ये जो मैच खेला जाएगा ये खेला जाएगा भैया भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी स्टेडियम में लखनऊ के अंदर ये मैच खेला जाएगा। अब इस मैच पर अभी तक जो इंटरनेशनल मैचेस टोटल मैचेस हुए हैं वो सिर्फ पाँच मैच खेले गए हैं और पाँच के पाँच मैच फर्स्ट बैट करने वाली टीम ने अपने नाम के, यानी कि बैटिंग फर्स्ट जो करता है स्कोर वो डिफेंड कर लेता है इस ग्राउंड पे। ये पाँच मैचेस का रिजल्ट है, पाँच मैच इंटरनेशनल खेले गए हैं, पाँच के पाँच फर्स्ट टीम ने जीते हैं। बॉलिंग की बात करें तो देखिए लास्ट यहाँ पे दस मुकाबले आपको शो कर रहा है, लेकिन खेले पाँच ही गए हैं। हम दस मुकाबलों की बात आ, मतलब रिकॉर्ड लेके आते हैं, अब पाँच ही खेले गए हैं तो पाँच की बात करेंगे। पेसर्स ने 39 विकेट्स लिए हैं, स्पिनर्स ने 66 विकेट लिए हैं, यानी कि इस विकेट पे स्पिनर्स का बोलबाला रहता है। अब इंडिया के पास भी दो स्पिनर हैं। बात करें न्यूजीलैंड की तो न्यूजीलैंड के पास दो प्रॉपर स्पिनर हैं और दो पार्ट टाइम स्पिनर हैं। Michael Bracewell part time bowling करते हैं, अच्छी बॉलिंग कर जाते हैं। ग्लेन फिलिप्स भी अच्छी बॉलिंग कर जाते हैं। तो कहीं ना कहीं अगर हम बात करें इंडिया की तो इंडिया को एक फास्टर को कम करके किसी न किसी एक स्पिनर को डालना पड़ेगा अगर बेंच में स्पिनर उनके पास मौजूद हैं तो। चलिए आगे बात कर लेते हैं। वो मैंने आपको बता दिया टोटल पाँच मैच खेले गए और पाँच के पाँच फर्स्ट मैच में जीते हैं। एवरेज स्कोर 175 का रहता है इस ग्राउंड पे, लगभग 170 175 का एवरेज स्कोर रहता है। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो एक से 150 के नीचे एक बार स्कोर गया है, 150 से 170 के बीच में दो बार स्कोर गया है, 170 से 90 के बीच में अभी तक स्कोर नहीं लगा है और 190 से ऊपर दो बार स्कोर गया है, यानी कि 190 प्लस का स्कोर दो बार देखने को मिला है। 150 टू 170 के बीच में दो बार रहा है, 160 हो सकता है, 170, 165 हो सकता है और 150 से नीचे एक बार का स्कोर गया है। आज के मैच में भी जो टीम पहले खेलेगी कहीं ना कहीं वो 170 के आसपास का स्कोर करती नज़र आ सकती है।
अब बात कर लेते हैं हेड टू हेड की। देखिए दोनों ही टीमें एक दूसरे के सामने तेईस बार आई हैं, जिसमें से बारह बार मुकाबले जीते हैं इंडिया ने, दस बार मुकाबले जीते हैं न्यूजीलैंड ने। दस बार इंडिया हारी है, बारह बार न्यूजीलैंड हारी है। एक भी मैच अभी तक इनके बीच में टाई नहीं हुआ है, नो रिजल्ट नहीं हुआ है, मतलब अबॉन्डेंट हो जाता है, बारिश की वजह से रद्द हो जाता है, ऐसा कोई मैच नहीं हुआ है। टाई भी एक भी मैच, एक मैच इनके बीच में टाई हुआ है। तेईस में से बाईस मैच के रिजल्ट निकले हैं और एक मैच जो है टाई हुआ है। अबॉन्डेंट नो रिजल्ट कोई भी मैच नहीं रहा है। अब बात करें होम टीम की, इंडिया जब अपने घर में खेली है होम टीम तो पाँच बार मैच जीती है तेईस में से, सॉरी तेईस जो टोटल मैचेस हुए हैं उसमें से जितने भी मैचेस इंडिया अपने घर में खेली है उसमें से पाँच बार मुकाबले अपने घर में जीती है और न्यूजीलैंड चार बार मुकाबले अपने घर में जीती है। अवे की बात करें तो इंडिया न्यूजीलैंड के अंदर जाके सात मुकाबले जीती है और न्यूजीलैंड इंडिया के अंदर चार मुकाबले जीती है। न्यूट्रल की बात करें यानी कि अदर कंट्री में जैसे वर्ल्ड कप के मैच होते हैं तो अदर कंट्री में न्यूट्रल में दो बार न्यूजीलैंड ने बाजी मारी है, क्योंकि ये तो रिकॉर्ड है कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के अंदर इंडिया न्यूजीलैंड का जब जब मुकाबला हुआ है, दो ही बार मुकाबला हुआ है और वो हार जाती है जब आमने सामने पड़ते हैं, इंडिया हारी है। अब लास्ट दस मुकाबलों की अगर बात करें तो लास्ट दस मुकाबलों में आठ मुकाबले इंडिया ने जीते हैं, दो मुकाबले न्यूजीलैंड ने जीते हैं। तो लास्ट के मुकाबलों में देखा जाए तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस नज़र आता है इंडिया का। टोटल मुकाबलों में जीत देखा जाए तो 45 और 55 का नज़र आता है, क्योंकि 12 मुकाबले इंडिया ने जीते हैं और 10 मुकाबले न्यूजीलैंड ने जीते हैं, सिर्फ दो मुकाबलों का अंतर है टोटल के अंदर। लेकिन लास्ट 10 मुकाबलों में देखा जाए तो 80 परसेंट मैचेस इंडिया ने जीते हैं, 20 परसेंट मैचेस न्यूजीलैंड ने जीते हैं। अब बात करें अगर दोनों ही टीमों की करंट फॉर्म की, दोनों ही टीमें जो लास्ट अपने दस दस मुकाबले खेली हैं तो दोनों ही टीमें कुछ ज़्यादा अच्छा रिकॉर्ड लेके नहीं चल रही हैं। इंडिया लास्ट दस मुकाबलों में से पाँच मुकाबले जीता है, फिफ्टी परसेंट मुकाबले जीते हैं, और न्यूजीलैंड लास्ट दस मुकाबलों में से चार मुकाबले जीता है, फोर्टी परसेंट मुकाबले जीता है। एवरेज स्कोर की बात करें तो इंडिया का जो एवरेज स्कोर रहा है वन सिक्सटी सेवन का रहा है लास्ट दस मुकाबलों में, न्यूजीलैंड का वन फिफ्टी एट का रहा है। हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो इंडिया ने दो सौ अट्ठाईस का हाईएस्ट स्कोर बनाया है और न्यूजीलैंड ने 200 रन का हाईएस्ट स्कोर बनाया है। लोएस्ट की बात करें तो इंडिया का जो लोएस्ट स्कोर रहा है लास्ट दस मुकाबलों में पचहत्तर रन रहा है और लोएस्ट स्कोर न्यूजीलैंड की बात करें तो 98 रन रहा है। अब बात कर लेते हैं विनिंग PREDICTION की। देखिए इंडिया अपने घर में खेल रही है तो कहीं ना कहीं होम एडवांटेज मिलता है, तो उस चीज़ को देखा जाए तो 60 परसेंट और 40 परसेंट का मुकाबला जाता है कि 60 परसेंट मुकाबला इंडिया अपने नाम करेगी और 40 परसेंट मुकाबला न्यूजीलैंड अपने नाम करेगी। लेकिन मैं आपको फिर से बता देता हूँ, इस ग्राउंड पे, इस ग्राउंड पे कहीं ना कहीं फर्स्ट बैट को एडवांटेज मिलता है, वो मिलेगा। लेकिन अब बात करें अपनी PREDICTION की, तो मेरी PREDICTION है कि आज का जो मैच है, अगर इंडिया फर्स्ट बैट पे आता है, इंडिया फर्स्ट बैट पे आता है तो हंड्रेड परसेंट मुकाबला अपने नाम करेगा। अगर इंडिया सेकंड बैट पे आता है तो सिक्सटी परसेंट चांस रहेंगे इंडिया के मुकाबला अपने नाम करने के। फाइनल PREDICTION आपको मिलेगी nine seven double one six five nine five four nine पे। अब देखिए क्या होता है, ये PREDICTION मैं आपको कर रहा हूँ मैच स्टार्ट होने से सात आठ घंटे पहले।
अब टीम में क्या चेंजेस होंगे, कोई बैटर बाहर बैठेगा, कोई बॉलर बाहर बैठेगा इंडिया की साइड से या न्यूजीलैंड की साइड से, टॉस कौन जीतेगा, जीत के बॉलिंग कौन पहले करेगा, बैटिंग कौन पहले करेगा, उन सब चीज़ों को माइंड में रख के ही फाइनल PREDICTION निकाली जाती है। और फाइनल PREDICTION आपको मिलेगी nine seven double one six five nine five four nine पे। तो अगर आप आज के मैच के अंदर अच्छी विनिंग चाहते हैं, एक अच्छा प्रॉफिट अर्न करना चाहते हैं, तो जल्दी जल्दी नंबर को सेव कीजिए, व्हाट्सअप पे कॉन्टैक्ट कीजिए। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए। Thank you for watching.